So today
इस माध्यमिक अंग्रेजी की कक्षा में शिक्षिका सभी विद्यार्थियों को पाठ में शामिल करने का ख्याल रखती हैं। पाठ की शुरुआत में विद्यार्थी एक दूसरे को छोटे-छोटे अनुच्छेद बोलकर लिखवाते हैं। इससे उन सभी को अंग्रेजी में बोलने और लिखने का मौका मिलता है।
All the wonderful things that surround us in this world.
And mountains and glaciers and all the other wonderful things that surround us in this world.
सभी विद्यार्थियों को पाठ में शामिल करने के शिक्षिका के तरीकों में से एक है अंग्रेजी निर्देशों की विद्यार्थियों की समझ को हिंदी में नियमित रूप से जांचना। यह सुनिश्चित करता है कि कोई विद्यार्थी पीछे ना छूटे।
now all of you, we will exchange your role. Okay, you have to exchange your role. Means कोई बताएगा एक्सचेंज करना रोल को क्या मतलब?
मैम एक कॉपी मैम हमको दे दिया। मैम हमने इनको किताब दे दिया ये मैम बोलेंगे हम लिख देंगे।
हम्म हम्म
That has ever been written. Only we must have eyes to see and ears to hear.
In this, but the words entails in the.
कक्षा में एक विद्यार्थी की बाहें नहीं हैं, मगर उसने अपने पैरों से लिखना सीख लिया है और वह सभी गतिविधियों में पूरी तरह से शामिल है।
पड़ोस के बच्चों को देखता था पढ़ते लिखते, फिर मैंने सोचा कि मैं पैर से लिख कर देखूँ। फिर मैंने प्रैक्टिस करना शुरू कर दिया। एक दो महीने मैंने प्रैक्टिस की, फिर उसके बाद मुझे लिखना आने लगा धीरे धीरे। स्कूल में आए, स्कूल में मुझे बहुत अच्छी मदद मिलती है पढ़ाई लिखाई करने में और मेरा मन भी लगता है।
अगले पाठ में शिक्षिका एक स्थानीय गाँव के मेले के बारे में पत्रिका का एक लेख लिखने के लिए अपने विद्यार्थियों को तैयार करती हैं।
Article. Anybody can tell me what is an article? What is it? What can understand? Yes, Shushil, very good.
Ma'am जैसे हम लोग कहीं गए, कोई अच्छी चीज़ देखी, मेला या शॉपिंग करने गए, उस चीज़ के बारे में हमने देखा, वहाँ से लौट कर आए, फिर उसके उस चीज़ के बारे में हम लोग लिखते हैं विस्तार से, उसे ही आर्टिकल कहते हैं।
Yes, correct. Very good. Sit down. Yes, he is right.
ध्यान दीजिए, शिक्षिका कैसे विचार मंथन करवाती हैं ताकि जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थी अपने विचार व्यक्त करने हेतु प्रोत्साहित हों और उन्हें अपने लेखन के लिए शुरुआती बिंदु मिले।
And you have to tell whatever you had done in your village fair, whatever you had seen and what you think about the village fair, you can tell me.
एक ऐसे पाठ के बारे में सोचिए जो आप पढ़ाने वाले हैं। उसमें आप कैसे सुधार करेंगे ताकि ये सुनिश्चित हो सके कि हर विद्यार्थी के पास पूरी तरह से भाग लेने का मौका है।